Welcome friends, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे H B A one C test के बारे में कि क्या है, क्यों करवाया जाता है, कौन से लक्षण में करवाया जाता है और डायबिटीज़ में कितना कारगर होता है यह टेस्ट, और H B A one C test और ग्लूकोज फास्टिंग और पी पी टेस्ट में क्या अंतर होता है, प्राइस कितना होता है, Normal range कितना होता है टेस्ट का, तो सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। तो अंत तक इस वीडियो को जरूर देखिए। पहले हम लोग जानते हैं कि H B A one C test क्या है। तो H B A one C test जो है एक प्रकार का ब्लड टेस्ट है, यानी कि एक प्रकार का शुगर टेस्ट होता है जो हमारे बॉडी में यानी कि हमारे ब्लड में पिछले तीन महीने का जो एवरेज शुगर लेवल होता है वो मेजर करता है कि हमारे ब्लड में जो है पिछले तीन महीने में कितना शुगर लेवल है, ग्लूकोज की मात्रा कितनी है हमारे ब्लड में, तो उसका वैल्यू मेजर करता है। और इस टेस्ट का जो यूज होता है वो डायबिटीज़ का पता लगाने के लिए किया जाता है कि कोई व्यक्ति डायबिटिक है या नहीं है या प्री डायबिटिक कंडीशन में है, तो उसका पता लगाने के लिए किया जाता है। अगर किसी व्यक्ति को डायबिटीज़ है तो उसके मैनेजमेंट के लिए टेस्ट जो है हर तीन से छः महीने पे एक बार करवाया जाता है, ये देखने के लिए कि उसका डायबिटीज़ जो है कितना कंट्रोल में है और उसका मेडिसिन और उसका जो डाइट प्लान है, उसका जो एक्सरसाइज है वो कितना इफेक्टिव है, तो उसका मॉनिटर करने के लिए जो ये टेस्ट करवाया जाता है। इस टेस्ट का Normal range जो है फाइव पॉइंट सेवन से कम होना चाहिए और फाइव पॉइंट सेवन से सिक्स पॉइंट फोर होता है तो प्री डायबिटिक होता है और सिक्स पॉइंट फोर से ज़्यादा होता है तो इसको डायबिटिक माना जाता है। इस वीडियो में आगे हम लोग इसके बारे में डिटेल से जानेंगे Normal range के बारे में। तो इस टेस्ट का जो प्राइस होता है तीन सौ से चार सौ रुपये होता है। लेबोरेटरी वाइज इसका प्राइस चेंज हो सकता है और रिपोर्ट जो है सेम डे मिल जाता है टेस्ट का। इसके लिए खाली पेट सैंपल देने की ज़रूरत नहीं होती है, दिन में कभी भी आप यह टेस्ट करवा सकते हैं, खाना खाने के बाद भी यह टेस्ट करवा सकते हैं। जो हालांकि शुगर फास्टिंग टेस्ट होता है उसके लिए आठ घंटे का फास्टिंग सैंपल देना होता है, लेकिन H B one A C test के लिए फास्टिंग सैंपल देना नहीं होता है। तो H B A one C test का जो सैंपल होता है ई डी टी ए ट्यूब में लिया जाता है और जो शुगर फास्टिंग टेस्ट होता है उसके लिए सोडियम फ्लोराइड जो ट्यूब होता है उसमें सैंपल लिया जाता है। हम लोग जानते हैं कि H B A one C क्या है। H B A one C जो है इसको हीमोग्लोबिन ए वन सी भी बोला जाता है, या इसको glycated hemoglobin या glycosylated hemoglobin या इसको ग्लाइको हीमोग्लोबिन भी बोलते हैं। तो इसमें जो है आप इसको दो पार्ट में डिवाइड करेंगे तो एच बी और प्लस ए वन सी हो जाता है। तो एच बी का मतलब होता है हीमोग्लोबिन, यानी कि हीमोग्लोबिन को शॉर्ट में एच बी लिखते हैं। और जो ए वन सी होता है ये भी एक हीमोग्लोबिन का ही एक टाइप होता है, यानी कि हीमोग्लोबिन का वो टाइप जिसके साथ शुगर अटैच होता है उसको ए वन सी बोला जाता है। तो आप अगर इसको देखेंगे तो एच बी वन ए सी जो है एक प्रकार का ऐसा हीमोग्लोबिन है जिसके साथ शुगर अटैच होता है, यानी कि जिसके साथ ग्लूकोज अटैच हो जाता है उसको H B A one C बोलते हैं। तो H B one A C जो है उस शुगर लेवल को बताता है जो हीमोग्लोबिन के साथ अटैच होता है, यानी कि एच बी वन ए सी का जो है कितना परसेंटेज है टोटल जो हीमोग्लोबिन होता है आरबीसी के अंदर, उसमें H B one A C haemoglobin का कितना प्रतिशत होता है, तो उसी का जो वैल्यू होता है वो H B one A C होता है। तो इसलिए जिसका जो Normal range होता है वो प्रतिशत में होता है, यानी कि कितना प्रतिशत जो है H B one A C का वैल्यू है टोटल हीमोग्लोबिन में से। फास्टिंग और पी पी जो खाली पेट होता है और खाना खाने के दो घंटे बाद होता है, और H B one A C में ये अंतर होता है कि जो खाली पेट वाला जो टेस्ट होता है जो खाना खाने के बाद होता है वो उस ग्लूकोज लेवल को मेजर करता है जो ब्लड में फ्रीली मूव करता है, और H B A one C जो होता है उस शुगर लेवल को मेजर करता है जो हीमोग्लोबिन के साथ अटैच होता है, वो जो है शुगर लेवल बताता है। तो दोनों में ये अंतर होता है। हीमोग्लोबिन जो है तीन टाइप के होता है। एक होता है एडल्ट हीमोग्लोबिन ए, दूसरा होता है एडल्ट हीमोग्लोबिन ए टू और तीसरा होता है फीटल हीमोग्लोबिन। तो एडल्ट हीमोग्लोबिन को जो है एच बी ए बोला जाता है और एडल्ट हीमोग्लोबिन ए टू को एच बी ए टू बोला जाता है और फीटल हीमोग्लोबिन को एच बी एफ बोला जाता है। तो एच बी ए जो होता है वो 95 से 98 परसेंट होता है और एच बी ए टू जो है वो दो से तीन परसेंट होता है और एच बी एफ जो होता है जो फीटल में होता है, न्यू बॉर्न बेबी में होता है, वो पॉइंट फाइव से वन परसेंट होता है। अब सबसे ज़्यादा जो हीमोग्लोबिन हमारे बॉडी में होता है वो है एडल्ट हीमोग्लोबिन ए। तो एडल्ट हीमोग्लोबिन ए के भी तीन टाइप होता है। एक होता है H B A one A, दूसरा होता है H B A one B और तीसरा होता है H B A one C. तो H B A one A और H B A one B के साथ जो है करीब ट्वेंटी परसेंट ग्लूकोज अटैच होता है और H B A one A C जो होता है इसके साथ करीब सत्तर परसेंट ग्लूकोज अटैच हो जाता है। एडल्ट हीमोग्लोबिन का जो सब टाइप होता है H B A one A C, इसी को जो है H B one A C बोला जाता है क्योंकि इसके साथ सबसे ज़्यादा शुगर जो है अटैच होता है। अब ये तीन महीने का शुगर लेवल क्यों बताता है? तो ऐसा इसलिए बताता है क्योंकि ब्लड के अंदर आरबीसी होता है, आरबीसी में जो है हीमोग्लोबिन होता है। तो आरबीसी का जो लाइफ स्पेन होता है वो एक सौ बीस दिन का होता है। तो जितने दिन आरबीसी जिंदा रहेगा उतना दिन जो है शुगर उसके साथ अटैच होकर रह सकता है, इसीलिए जो है तीन महीने का जो है शुगर लेवल ये बताता है। तो एच बी वन सी का नॉर्मल रेंज जो है फाइव पॉइंट सेवन से कम होना चाहिए, यानी कि टोटल हीमोग्लोबिन में अगर एच बी वन ए सी का प्रतिशत जो है फाइव पॉइंट सेवन से कम है, यानी कि फाइव पॉइंट सेवन प्रतिशत से कम अगर हीमोग्लोबिन के साथ शुगर अटैच है तो वो नॉर्मल है, लेकिन अगर उससे ज़्यादा अगर, अगर हीमोग्लोबिन के साथ शुगर अटैच होता है तो वो एबनॉर्मल हो जाता है। अगर फाइव पॉइंट सेवन से सिक्स पॉइंट फोर परसेंट होता है तो प्री डायबिटिक माना जाता है, अगर सिक्स, सिक्स पॉइंट फोर से ज़्यादा होता है तो उसको डायबिटिक माना जाता है। अगर किसी व्यक्ति को डायबिटीज़ है तो उसका जो एच बी वन ए सी है वो सात से कम होना चाहिए, तो इसको माना जाता है कि अच्छा कंट्रोल में है, उसने अच्छा कंट्रोल कर रखा है। और यदि सात से आठ में है इसका मतलब फेयर कंट्रोल यानी कि मीडियम कंट्रोल है। तो ये टेस्ट कब करवाया जाता है? तो अगर किसी व्यक्ति का एज 45 साल से ज़्यादा है तो उसको जो है हर दो से तीन साल में एक बार ये टेस्ट करवाना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति का एज 45 साल से कम है तो उसको तीन से चार साल में यह टेस्ट करवाना चाहिए। लेकिन अगर किसी व्यक्ति का प्री डायबिटिक कंडीशन में है तो उसको हर साल यह टेस्ट करवाना चाहिए मॉनिटर करने के लिए उसका डायबिटीज़ प्री डायबिटिक से डायबिटिक कंडीशन में तो नहीं हो रहा है। उसके बाद अगर किसी व्यक्ति को डायबिटीज़ है तो उसको जो है साल में तीन से चार बार यह टेस्ट करवाने की सलाह देते हैं। उसके बाद अगर शुगर और फास्टिंग आपका बढ़ा हुआ हो तो टेस्ट करवा करके कंफर्म किया जाता है कि डायबिटीज़ है या नहीं है। या अगर किसी व्यक्ति को डायबिटीज़ से रिलेटेड लक्षण है जैसे ज़्यादा प्यास लगना, ज़्यादा भूख लगना, ज़्यादा पेशाब आना, बार बार पेशाब आना, कमजोरी, थकान, घाव तेज़ी से ना भरना, तो ये सब चीज़ें अगर लक्षण हो तो ये टेस्ट जो है करवाया जाता है डॉक्टर द्वारा। अब कौन कौन से ऐसे कंडीशन है जिसमें बिना डायबिटीज़ के भी जो है H B one A C test का वैल्यू बढ़ जाता है। तो अगर किसी व्यक्ति को एनीमिया हुआ है तो उस केस में बढ़ सकता है, आयरन डेफिशिएंसी है तो उस केस में बढ़ सकता है, सिकल सेल एनीमिया है तो उस केस में बढ़ सकता है, ब्लड लॉस हुआ है, ब्लड ट्रांसफ्यूजन हुआ है किसी कारण से, इंजरी हुआ है तो प्रेगनेंसी के केस में बढ़ सकता है, अगर कोई मेडिसिन ले रहे हैं, स्टेरॉइड्स मेडिसिन काफ़ी लेते हैं तो उस केस में बढ़ सकता है, और क्रॉनिक किडनी डिजीज हो हार्ट डिजीज़ हो और लीवर डिजीज़ हो, तो इन सारे केसों में जो है बिना डायबिटीज़ के भी जो है H B one A C का वैल्यू बढ़ जाता है। तो अगर H B one A C का वैल्यू सिर्फ बढ़ा हुआ है तो हो सकता है कि आयरन डेफिशिएंसी हो, एनीमिया हो या कुछ कुछ दूसरे चीज़ हो डायबिटीज़ के अलावा, तो अपने डॉक्टर से जो आपको जरूर कंसल्ट करना चाहिए। तो H B one A C अब कम कैसे करें? अगर किसी व्यक्ति का H B one A C test बढ़ा हुआ है या शुगर का वैल्यू बढ़ा हुआ है तो कम कैसे करें? तो सबसे पहला है कि आपको कार्बोहाइड्रेट जो युक्त खाना है वो आपको कम खाना है। जैसे कि शुगर से रिलेटेड जितनी भी चीज़ है, जैसे जिसमें चीनी ज़्यादा हो, जिसमें मीठा ज़्यादा हो, सब चीज़ें कम खाना चाहिए। फ्रूट्स ज़्यादा लेना चाहिए, वेजिटेबल, ग्रीन वेजिटेबल ज़्यादा लेना चाहिए। उसके बाद रोज़ पंद्रह से बीस मिनट जो एक्सरसाइज करना चाहिए, तेज़ जो है चलना चाहिए। डायबिटीज़ की दवा रोज़ समय पे लेना चाहिए, समय समय पे शुगर के टेस्ट करवाना चाहिए। अगर वज़न ज़्यादा है तो वज़न जो है करीब करीब ट्वेंटी परसेंट कम करना चाहिए, और अगर स्ट्रेस और अगर चिंता है तो उसको कम करना चाहिए, स्मोकिंग ड्रिंकिंग है तो उसको भी कम करना चाहिए। तो ये सब चीज़ें हैं H B one A C कम करने का तरीका। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। ऐसे ही हेल्थ से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं न्यू वीडियो में। Thank you for watching. Bye bye.